नमस्कार, मैं sunil verma आपका स्वागत करता हूं इंडिया के सबसे बड़े लर्निंग platform unacademy पर। आप सभी को गुड मॉर्निंग। आप सभी का स्वागत है इंडिया के सबसे बड़े लर्निंग platform unacademy पर, जहां पर इस समय हम बात करने जा रहे हैं रूस की क्रांति के विषय में। हम लोगों ने फ्रांस की क्रांति अर्थात फ्रेंच revolution पर बात कर लिया है और मैंने उस क्रांति पर बात करते हुए बताया था कि विश्व इतिहास की जितनी प्रमुख घटनाएं हैं, कोई भी घटना एक दूसरे से अलग नहीं है। सभी घटनाओं में एक आपको तार जुड़े हुए दिखाई देते हैं और तार होते हैं उस समय की परिस्थितियों के। क्रांति शब्द जब हम यूज करते हैं, इसका मतलब यह है कि कोई ऐसी घटना हुई जिसने रेडिकल चेंज लाया, अर्थात एक ऐसी घटना जो बहुत बड़ा बदलाव लाती है, उसको हम क्रांति के रूप में देखते हैं। और इस क्रांति की जो जड़ होते हैं, जो बीज होता है, वह लंबे समय से तैयार हो रहा होता है और कोई एक ज्वलंत मुद्दा आता है, उस मुद्दे के आधार पर लोग अपने अंदर की उन भावनाओं को प्रदर्शित कर देते हैं या वह जो लंबे समय तक से शोषित हो रहे हैं उस शोषण से मुक्त होने का प्रयास करते हैं और वह मुक्ति का प्रयास क्रांति कहलाता है। क्रांति होने के लिए क्या चाहिए? कुछ सामाजिक कारण, कुछ राजनीतिक कारण, कुछ आर्थिक कारण और कुछ तात्कालिक कारण। जैसा कि मैंने आपको फ्रेंच revolution अर्थात फ्रांस की क्रांति के विषय में बताया था, ठीक कुछ उसी प्रकार का स्वरूप हमें रूस की क्रांति में भी देखने को मिलेगा। रूस की भी सामाजिक स्थिति कुछ फ्रांस जैसी थी। यहाँ पर भी समाज कई खांचों में बटा हुआ था। यहाँ पर भी कुलीन और सामंतों का अधिकार अधिक भूमि पर था। यहाँ पर भी चर्च से जुड़े हुए लोगों को विशेषाधिकार थे। यहाँ पर भी एक मध्यम वर्ग था जो व्यापारी था, जिसके पास पैसा था, और सबसे नीचे थे मजदूर वर्ग, किसान वर्ग, जो सिर्फ और सिर्फ शोषण के तले दबे हुए थे। इन्हीं से कर वसूला जाता था और इन्हीं पर अत्याचार भी किया जाता था। ऊपर के जो वर्ग थे वह क्या कर रहे थे? विलासितापूर्ण जीवन जी रहे थे। जनता कब तक इसको बर्दाश्त करती? जनता के बर्दाश्त करने की भी तो एक क्षमता होती है। चीजें आगे बढ़ती चली गई और कुछ-कुछ घटनाएं जुड़ती चली गई।
कहा जाता है कि विचार जो होते हैं, विचार ही किसी समाज, देश और लोगों में परिवर्तन का सबसे बड़ा आधार बनते हैं। जिस रूस की क्रांति की आज हम बात कर रहे हैं, ये दरअसल विचारों से भी जुड़ा हुआ है। हम लोगों ने कार्ल मार्क्स के विचार को पहले भी पढ़ा होगा, लेकिन कार्ल मार्क्स के विचारों का इंप्लीमेंटेशन करने का प्रयास यहाँ पर रूस में किया जाएगा। साम्यवाद को लाने का प्रयास किया जाएगा। कहा जाएगा जो मजदूर वर्ग है, किसान वर्ग है, वह सत्ता पर क्या करेगा, कब्जा करेगा, शासन करेगा। और सत्ता पर कब्जा और शासन करने के लिए क्या करना होगा, क्रांति करना होगा। ये रूस की क्रांति बताती है। रूस की क्रांति देखा जाए तो कुछ वर्षों की घटनाओं का एक जो है कि आपको कालक्रम रूस में जरूर देखने को मिलेगा, लेकिन रूस की क्रांति का जो प्रभाव है वह न सिर्फ रूस में बल्कि पूरे विश्व में देखने को मिलेगा। जिस तरह से फ्रांस की क्रांति ने यूरोप के साथ साथ पूरे विश्व को प्रभावित किया, इवन इस रूस को भी प्रभावित किया, फ्रांस की क्रांति का प्रभाव इस क्रांति के प्रभाव में भी आपको देखने को मिलेगा। फ्रांस की क्रांति ने जो अपना एक इंपैक्ट छोड़ा, उस इंपैक्ट के वजह से रूस की क्रांति को एक चिंगारी मिली। लेकिन ये जब रूस की क्रांति कंप्लीट होगी तो इसके बाद विश्व के कई देशों में समाजवाद, साम्यवाद की लहर चलेगी। चाइना, क्यूबा, लैटिन अमेरिका के कई देश, एशिया के कई देश इसी ओर बढ़ेंगे, अर्थात समाजवाद की ओर झुकाव बढ़ेगा। हम लोग जो अपना स्वतंत्रता संघर्ष पढ़ते हैं तो हम कई फ्रीडम फाइटर्स का नाम सुनते हैं और उनका भी झुकाव समाजवाद की ओर होता है। समाजवाद की ओर झुकाव का एक कारण है रूस की क्रांति। और ये जो रूस की क्रांति है यह काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारे सिलेबस का। तो आप सबको गुड मॉर्निंग, आप सबको गुड मॉर्निंग। प्लीज़ मुझे एक बार बता दीजिए, प्लीज़ मुझे बता दीजिए क्या मेरी आवाज़ आप तक पहुंच पा रही है? आप सबको गुड मॉर्निंग, आप सबको गुड मॉर्निंग। प्लीज़ बता दीजिए। Good morning, good morning, good morning. Clear है ना? क्लियर है? ओके, कुछ लोग लिख रहे हैं आवाज़, आवाज़। Okay, thank you, thank you so much, thank you. तो सेशन को थोड़ा शेयर कर लीजिए अपने दोस्तों और मित्रों के साथ। सेशन को थोड़ा सा शेयर कर लीजिए अपने दोस्तों और मित्रों के साथ।
आइए तो मैं आपको रूस की क्रांति पर ले चलता हूँ। रूस की क्रांति के हमें कारण देखने हैं, हमें रूस की क्रांति के घटनाक्रमों को देखना है, उसके प्रभावों को देखना है। और ये जो पूरा टॉपिक है वर्ल्ड हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से, आईआर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए इसको हमें शानदार तरीके से देखने और समझने का प्रयास करना, ठीक है। चलिए पहले हम टॉपिक पर आएँ, उससे पहले मैं unacademy के विषय में कुछ आपको सूचनाएँ दे देता हूँ। आप भी unacademy का सब्सक्रिप्शन लेकर अपनी जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं, इंडिया के टॉप एजुकेटर से एक साथ पढ़ सकते हैं। टॉपिक मैं डिस्कस कर रहा हूँ, मेरे विषय में संक्षिप्त परिचय यहाँ पर लिखा हुआ है। यह मेरा टेलीग्राम चैनल है, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो आपको यह टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। बहुत से UPSC CSE के बैच unacademy पर स्टार्ट होते रहते हैं। ठीक इसी तरह का एक बैच जो है कि 20 अक्टूबर को स्टार्ट हुआ। आप यहाँ पर, यह मेरा एजुकेटर और रेफरल कोड है SUNILV, इसका प्रयोग करके आप क्या कर सकते हैं, सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। सब्सक्रिप्शन के लिए आपको क्या करना होगा, आप टेलीग्राम पर मुझसे जुड़ जाइए और टेलीग्राम पर मुझसे जुड़कर क्या कर सकते हैं, जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और जानकारी किस चीज़ की, कि हमें सब्सक्रिप्शन लेना है, कोर्स लेना है, तो वहाँ पर हमारी टीम आपको जानकारी दे देगी। तो अगर आपको लगता है कि आपको अपनी तैयारी को व्यवस्थित करना है, आपको लगता है कि हमें अब जो है कि व्यवस्थित तरीके से पूरे सिलेबस को कवर करना है, पूरा सिलेबस न सिर्फ कवर हो बल्कि आपकी आंसर राइटिंग को बेहतर किया जाए, तो उसके लिए क्या कर सकते हैं, unacademy आप ज्वाइन कर सकते हैं। unacademy का जो कोर्स और सब्सक्रिप्शन है वह जीरो परसेंट ई एम आई पर भी उपलब्ध है, ठीक है। UPSC CSE test series चल रही है, इसको भी इसी एजुकेटर और रेफरल कोड से यूज आप, आ, प्राप्त कर सकते हैं। हम आ जाते हैं अपने टॉपिक पर, रूस की क्रांति पर। और रूस की क्रांति, जैसा कि थोड़ा सा मैंने आपको ब्रीफ किया, उस स्टोरी से जोड़ने का प्रयास किया, हम लेकर अब आगे बढ़ते हैं। ये है रूस की क्रांति। अब देखिए, जब रूस को आप देखने का प्रयास करेंगे तो आपको यहाँ पर दिख जाएगा एक बड़ा सा देश, एक सेकेंड, एक बड़ा सा देश आपको देखने को मिल जाएगा। अब ये जब हम रूस की क्रांति को देखेंगे तो यहाँ पर कई घटनाओं का जिक्र आने वाला है। इन घटनाओं में आपको यहाँ पर देखेंगे तो ये देखिए नॉर्थ कोरिया वाला क्षेत्र, ये नॉर्थ कोरिया वाला क्षेत्र, यह आपका जापान वाला क्षेत्र, ठीक है। तो यह जो क्षेत्र है, यह नॉर्थ कोरिया और यह वाला क्षेत्र, इसके अधिकार को लेकर अभी मैं बताऊंगा, कुछ संघर्ष होगा, तो इस क्षेत्र का जिक्र आपको आने वाला है, ठीक है। और इसके बाद अगर यहाँ पर देखेंगे तो आपको कुछ बड़े शहर मिलेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं एक शहर है जो है कि मॉस्को, और यहाँ पर एक शहर है पिट्सबर्ग, पिट्सबर्ग। ये दो शहरों का जिक्र बार-बार यहाँ पर आएगा, ठीक है। चलो, तो देखिए, आइए हम सेशन को स्टार्ट कर रहे हैं, अर्थात टेक्स्ट के माध्यम से चीज़ों को समझ रहे हैं। रूस की क्रांति विश्व की उन घटनाओं में शामिल की जाती है जिसका, जिसने दुनिया के वर्तमान स्वरूप को जन्म दिया। वर्तमान स्वरूप का मतलब है कि जब हम पूंजीवाद और साम्यवाद और समाजवाद का एक संघर्ष देखते हैं, दुनिया दो धड़ों में अभी भी बटी हुई है। आप में से ही बहुत से लोगों का जो सोच होगा समाजवादी होगा। समाजवाद का मतलब है कि आप चाहेंगे कि जो देश के संसाधन है, राज्य के संसाधन है, उस पर किसी व्यक्ति एक का अधिकार ना हो, सब तक जितनी आवश्यकता है वहाँ तक उनको उसी अनुपात में, आवश्यकता के अनुपात में संसाधन दिए जाएं। तो ये जो विचार आगे बढ़ा वह कहाँ से बढ़ा? इसी रूस की क्रांति से आगे बढ़ा। 1789 में दरअसल जो फ्रांस की क्रांति हुई थी उसके उत्पन्न विचारों ने, अर्थात वहाँ पर जो विचार बढ़े थे, उसके जो विचार बढ़े थे जिसमें कहा गया था स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व जैसे कॉन्सेप्ट, और फ्रांस की क्रांति ने राष्ट्रवाद को भी क्या किया था, मजबूत किया था और यह बताया था कि कैसे एक निरंकुश शासन देश को बर्बाद कर सकता है। तो जब यही चीज़ें रूस में भी देखने को मिल रही थी तो रूस के लोग भी समझ रहे थे कि जो फ्रांस में हुआ वह ठीक था, हमें भी ऐसा कुछ करना होगा। और रही सही कसर क्या किया, जो बौद्धिक जगत है, जो विचारक हैं, उन्होंने कर दिया। ठीक है, तो यहाँ पर लिखा हुआ है तो एटीन, अ, 1789 में फ्रांस के, अ, विचारों ने क्या किया, रूस को भी, अ, प्रभावित किया। और रूस में भी चूंकि यहाँ पर क्या था, एक स्वेच्छाचारी शासन चलता था। स्वेच्छाचारी शासन का मतलब यह है कि यहाँ पर लंबे समय से एक राजवंश का शासन था और ये जो राजवंश के, अ, राजा थे इनको वहाँ बोला जाता था जार। और ये जो जार थे बहुत निरंकुश थे, पूरी शक्ति पर इन्होंने क्या कर रखा था, केंद्रण कर रखा था। बात शक्ति के केंद्रण की नहीं है, बात है कि जो मजदूर थे, जो किसान थे, उनके ऊपर कई तरह के अत्याचार किए जा रहे थे और जनता उस क्या हो रही थी, शोषित हो रही थी। और शोषित होती जनता ने क्या किया, क्रांति का बिगुल बचा दिया। तो दरअसल यहाँ पर यहाँ का जो समाज है, फ्रांस की तरह यहाँ का भी समाज क्या था, विषमता मूलक था। जहां पर विषमता होगी वहां पर क्रांति की संभावनाएं बढ़ जाएंगी। क्रांति के लिए दरअसल कुछ चीजों की जरूरत होती है और उसमें सामाजिक आर्थिक विषमता एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। तो फ्रांस की तरह यहाँ का भी समाज तीन वर्गों में बटा हुआ था। पहले वर्ग में जो है कि सामंत और पादरी थे, दूसरे वर्ग में व्यापार, जमींदार और पूंजीपति थे, और तीसरे वर्ग में कृषक मजदूर थे। सभी पूरा जो शोषण हो रहा था इस तीसरे वर्ग का हो रहा था। विशेष बात यह थी कि तीनों वर्ग स्वयं को एक दूसरे से अलग रखते थे और इनके बीच में सद्भावना जैसी कोई चीज नहीं थी। इवन मजदूरों के रहने के लिए बिल्कुल अलग एरिया थे, इवन सड़कें तक अलग थी। आप समझ सकते हैं कि समाज में विषमता की खाई किस कदर बढ़ चुकी थी। विश्व के अन्य हिस्सों में औद्योगिक क्रांति पहले हो चुकी थी और उस औद्योगिक क्रांति की वजह से सभी जगहों पर माना जा रहा था कि हम क्या करेंगे, अपने यहाँ पर औद्योगिकरण करके उत्पादन को बढ़ाएंगे। लेकिन औद्योगिकरण के लिए क्या चाहिए था, मजदूरों की जरूरत थी। यहाँ का भी जो समाज है, यहाँ का जो समाज है, यहाँ पर औद्योगिकरण लेट में प्रारंभ हुआ और लेट में जो औद्योगिकरण प्रारंभ हुआ तो धीरे धीरे यहाँ पर भी मजदूरों की जरूरत पड़ी और मजदूरों का केंद्रण हुआ दो शहरों में, मॉस्को और सेंट पीटर्सबर्ग वाला जो क्षेत्र मैंने आपको भी मैप में दिखाया वहां पर। और ऐसे में क्या हुआ, जब मजदूर किसान जब मजदूरी करने आया तो उसको पता चला कि यहाँ पर भी कुछ नहीं है। किसान पहले से ही टैक्स के बाहर से, लगान से बोझ, उसके बोझ से दबा हुआ था। वह ये सोच कर आया था कि हम शहर में जा रहे हैं और मजदूरी करेंगे तो हो सकता है हमारा जीवन स्तर सुधरे, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं था। एक दस बाई बारह के कमरे में यहाँ पर जो है कि बीस बीस लोग रहते थे। वहाँ पर ना तो पीने के पानी की व्यवस्था थी, ना वेंटिलेशन था, ना स्वास्थ्य की कंडीशन बेहतर थी, ना उनके जीवन में कोई उमंग का वहाँ पर कारण था। रूस में किसानों की संख्या सर्वाधिक थी, लेकिन खेत या तो सामंतों के पास अर्थात कुलीनों के पास थे या फिर चर्च से जुड़े हुए लोगों के पास, जिसके वजह से क्या हुए, मजदूर यहाँ पर शहरों में भी मजदूरी कर रहे थे और गांव में भी जो किसान था वो कृषक मजदूर के रूप में तब्दील हो चुका था। हालांकि दास प्रथा को तो देखा जाए तो यहाँ पर कहने के लिए समाप्त कर दिया गया था, लेकिन दास प्रथा यहाँ पर अभी भी बनी हुई थी। क्योंकि औद्योगिकरण हुआ तो औद्योगिकरण के साथ साथ यहाँ पर पूंजीवाद का विचार भी आया। पूंजीवाद का विचार कहता है कि पूंजी का केंद्रण होगा, यहाँ पर भी यही चीज होने लगे। लेकिन जैसा कि हमने कहा, समाजवादी विचार का प्रसार होने लगा। फ्रांस में जो हुआ था, फ्रांस में भी हमने देखा था कि कितने जो है कि बौद्धिक विचारक हुए, कितने लेखकों ने वहां पर क्रांति का बिगुल बजाने में अपना जो विचार है उसको पहुंचाया, बताया कि किस तरह का समाज होना चाहिए और किस तरह का समाज क्या कंडीशन क्रिएट करता है। ठीक यही बात यहाँ पर भी हुई। जिस तरह फ्रांस की क्रांति में दार्शनिकों और शिक्षित शिक्षित वर्ग का योगदान था, यहाँ पर भी था।
यहाँ पर शिक्षित वर्गों के द्वारा विभिन्न दार्शनिकों के विचारों का अध्ययन कर आम जन के बीच में प्रसारित किया गया और बताया गया कि जिस तरह से फ्रांस में निरंकुश शासन था, ठीक उसी तरह से हमारे यहाँ पे जो जार का शासन है ये कितना निरंकुश है, ये कैसे हमारी स्वतंत्रता का जो है कि शोषण करता है, कैसे हमारे अधिकारों को छीनता है, कैसे हमारी कमाई को यह क्या करता है, चूसता है और फिर क्या करता है, अपना भोग विलासता का जीवन जीता है। इसका मतलब क्या है, कहीं ना कहीं यहाँ पर भी वही चीज़ें घर करने लगी, लोगों के मन में बात बैठने लगी कि यहाँ पर भी क्रांति की ज़रूरत है। दरअसल यहाँ पर अभी मैं बताऊंगा, यहाँ पर जो जार था, जो शासन कर रहा था, निकोलस द्वितीय, अभी उसके विषय में हम बात करेंगे, तो उसने क्या किया था, जो पूरी पद्धति बनाई थी शासन की, दरअसल वो एक परंपरागत पद्धति चली आ रही थी। रोमनोव वंश यहाँ पर क्या था, एक परिवार था, 300 वर्षों से यहाँ पर शासन कर रहा था। बात 300 वर्षों की नहीं है, दरअसल 300 वर्ष शोषण के थे और इस शोषण के वर्षों से जनता एकदम त्रस्त हो चुकी थी। उसके पास ना तो खाने पीने के लिए जो कोई आधार था और ना ही उसके जीवन में किसी प्रकार का उत्साह और उमंग बचा था। ऐसे में क्या हुआ, बहुत सी किताबें आई, वॉर एंड पीस, बहुत से लेखक आए जिनका नाम आप यहाँ पर देख सकते हैं। इन्होंने बताया कि जो समाजवाद है, जो साम्यवाद है, वही मूल विचार है। जो पूंजीवाद है वो खराब विचार है। पूंजीवाद में संपत्ति का केंद्रण होता है, समाजवाद संपत्ति का जो है कि समतामूलक डिस्ट्रीब्यूशन करता है। अगर किसी समाज को बेहतर बनाना है तो उसको समान बनाना होगा। और यहाँ से ये विचार क्या हुए, आगे बढ़ने लगे। ठीक है, ये विचार क्या हुए, आगे बढ़ने लगे। तो जैसा कि मैंने आपको कहा, अब इस चीज को फिर से एक नए सिरे से हम लोग देखते हैं। ठीक है, फिर से एक नए सिरे से इस चीज को हम देखते हैं। यहां पर आने से पहले मैंने अभी तक जो आपको बताया उसको मैं पॉइंट आउट कर दे रहा हूं। दस, एक सेकेंड, एक सेकेंड दीजिए। अगर हम उन जो है कि 19वीं और 20वीं सदी देखें, 19वीं और 20वीं सदी देखें तो रूस में, रूस क्या है, अभी एक कृषक, एक जो है कि कृषि आधारित समाज है। कृषि आधारित समाज स्वाभाविक है, कृषि आधारित समाज में क्या चाहिए, कृषक जितना उत्पादन करे अगर उसका मूल्य मिल जाए तो कृषक समाज भी क्या कर सकता है, देश को आगे बढ़ा सकता है। लेकिन जैसा कि अभी कि आपने फैक्ट और पॉइंट्स को देखा, हमने बताया कि कृषक समाज होते हुए भी कृषि आधारित जो है कि क्षेत्र होते हुए भी यहाँ पर जो किसान था वह मजदूर था। कारण उसकी पास ज़मीन नहीं थी। ज़मीन तो सामंतों के पास थी या पादरियों के पास थी। इसका मतलब यह है कि कृषि आधारित इस व्यवस्था में, कृषि आधारित व्यवस्था में किसान जो है कि अभी एक मजदूर के रूप में अपनी सेवा दे रहा है, मजदूर के रूप में अपनी सेवा दे रहा है। और इस कंडीशन में किसान की स्थिति क्या थी, एकदम दयनीय थी। और ऊपर से यह दयनीय स्थिति तब और विकराल रूप ले लेती थी जब सूखा और अकाल जैसी समस्याएँ बढ़ जाती थी। सूखे और अकाल जैसी समस्या के दौरान भी यहाँ पर टैक्स नहीं छोड़ा जाता था या फिर किसानों को कोई राहत नहीं दिया जाता था। यहाँ के लोग भी इंतजार कर रहे थे औद्योगिकरण का। औद्योगिकरण का उनका यह मानना था कि जब औद्योगिकरण होगा तो हो सकता है कि उनके हिस्से कुछ मजदूरी आए, क्योंकि यहाँ का जो सामंत था, यहाँ के जो उच्च वर्ग थे, उन्होंने तो जमीन पर जिस तरह से कब्जा कर रखा था, जिस तरह से वह किसानों से कार्य करवाते थे, वह एक तरह की दास प्रथा थी। तो यहाँ पर औद्योगिकरण का इंतजार किया जा रहा था, लेकिन औद्योगिकरण भी यहाँ पर क्या हुआ, विलंब से आया। औद्योगिकरण वहाँ यहाँ पर क्या आया, बाद में आया। और जब औद्योगिकरण यहाँ पर बाद में आया तो स्वाभाविक है उसका प्रसार भी या उसका प्रभाव भी धीरे-धीरे देखने को मिलेगा। औद्योगिकरण हुआ तो सेंट पीटर्सबर्ग और मॉस्को जैसे शहरों में जनसंख्या बढ़ने लगी। लेकिन जैसा कि हमने बताया कि समाज क्या था, कृषि आधारित समाज था, तो औद्योगिकरण के लिए बहुत अच्छी तैयारियाँ यहाँ पर थी नहीं। यहाँ पर क्या था कि वही समाज था, बस उसको औद्योगिक समाज बनाने का प्रयास किया जाता। इस प्रयास में मजदूरों के लिए कोई व्यवस्था नहीं थी। उद्योग धीरे धीरे जैसे जैसे उद्योग बढ़ते गए, यहाँ पर मजदूरों की संख्या बढ़ती चली गई। और मजदूरों को क्या किया गया, एक छोटे से क्षेत्र में रहने पर मजदूर मजबूर किया गया। और ये जो मजबूरी है, इस मजबूरी ने वहाँ के मजदूरों और किसानों को ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि आखिर ये स्थिति कब तक चलेगी, इस स्थिति को कैसे बदला जा सकता है। और अभी जो मैंने आपको बताया कि यहाँ पर भी एक शिक्षित वर्ग क्या कर रहा था, समाजवाद का प्रसार कर रहा था। और समाजवाद का प्रसार करते हुए उसने यह कहा था कि जो यहाँ पर रोमनो वंश, ठीक है, जो यहाँ पर रोमनो वंश था, यह रोमनो वंश किसी भी तरह से लोगों के विषय में विचार नहीं करता। इसको सिर्फ और सिर्फ किससे मतलब है, इसको मतलब है सामंतों से, उच्च वर्ग के लोगों से। और ऐसे में क्या हुआ, जब जनता के अंदर यह विचार घर कर जाए कि जो राज परिवार है वह आम जन के लिए नहीं है, बल्कि वह कुछ एक परसेंट दो परसेंट लोगों के लिए आ, सोचता है, विचार करता है, उनके हिसाब से नीति अपनाता है। तो क्रांति की विचार या फिर विद्रोह का जो विचार होता है वह और क्या हो जाता है, मजबूत हो जाता है। तो रोमनोव वंश का यहाँ पर 300 वर्षों से शासन था और ऐसे में एक और घटना घटती है अठारह सौ चौरानवे। अठारह सौ चौरानवे के बाद अब आपको चीजें क्या होंगी, एक कालक्रम में बढ़ती हुई दिखाएंगे। अठारह सौ चौरानवे में यहाँ पर क्या होता है, निकोलस द्वितीय, इसका नाम था निकोलस द्वितीय। निकोलस द्वितीय यहाँ का क्या बनता है, सम्राट बनता है, ये जिसको यहाँ पर कहा जाता था जार बनता है। जार का मतलब है राजा यहाँ का बनता है। अब ये जो निकोलस द्वितीय था ये भी चूंकि उसी वंश से था तो इसके ऊपर भी उसी वंश का प्रभाव था। इसने भी क्या किया, अपना उसी तरह से विलासतापूर्ण जीवन यह बिताता रहा और इसका साथ दिया इसकी पत्नी और इससे जुड़े एक व्यक्ति ने। और वह जो व्यक्ति था उसका नाम था रासपुतीन, उसका नाम था रासपुतीन। यह जो रासपुतीन व्यक्ति था इसने यह कहा निकोलस द्वितीय से और निकोलस द्वितीय पर इंपैक्ट छोड़ा कि यह क्या है, ये अलौकिक शक्तियों से संपन्न है और अलौकिक शक्तियों से संपन्न होने के कारण यह हर समस्या का इसके पास समाधान है। तो यह जो निकोलस द्वितीय था और रासपुतीन और इसकी पत्नी, इन तीनों ने क्या किया, जो पद्धति अपनाई उसमें किसी व्यक्ति का कोई और जगह नहीं था। इसका मतलब है कि अब जो व्यक्ति है वह बिल्कुल क्या हो चुका है, आत्ममुग्ध हो चुका है। उसको लगता है कि उसके पास रासपुतीन जैसा व्यक्ति है जो हर समस्या का समाधान निकाल देगा। इसने अपने, रासपुतीन ने अपने आप को एक चमत्कारी व्यक्ति के रूप में प्रस्तुत किया, लेकिन ऐसे चमत्कारी व्यक्ति क्रांति बिल्कुल भी नहीं रोक सकते थे, क्योंकि यहां पर क्या हो रहा था, कार्ल मार्क्स, यहां पर कार्ल मार्क्स के विचार और एक व्यक्ति था लेनिन, इसके विचार बढ़ रहे थे। लेनिन पर हम आगे भी बात करने वाले हैं। लेनिन जो कार्ल मार्क्स के विचारों को ही लेकर आगे बढ़ रहा था, थोड़ा सा परिवर्तन करके। कार्ल मार्क्स यह कहता है कि ये साम्यवाद की विचारधारा पर भरोसा करता है और यह कहता है कि जो भी दुनिया में उत्पादन होता है वह किसके द्वारा किया जाता है, मजदूरों के द्वारा। तो संपत्ति पर या किसी उत्पादन के क्षेत्र पर किसका अधिकार होना चाहिए, मजदूरों का होना चाहिए। अर्थात मजदूर जब शासन करेगा तभी समाज क्या होगा, बेहतर होगा, मार्क्स कहता है। लेनिन ने कहा कि मजदूर वर्ग क्या करे, अपने हाथ में सत्ता ले और वह एक निरंकुश शासन भी कर सकता है। लेनिन का कहना यह था, चूंकि मजदूर क्या है, वह खुद मजदूरी कर कर आया है, उसको पता है कि समाज कैसा है, तो अगर मजदूर वर्ग क्रांति करके सत्ता लेगा और वह भले ही निरंकुश होगा, ध्यान दीजिएगा, वह भले ही निरंकुश होगा, तब भी क्या होगा, वह समाज का हित करेगा। अगर ये पूंजीपति होंगे तो ये क्या करेंगे, सिर्फ और सिर्फ अपने पास संपत्ति का केंद्रण करेंगे। इस सब चीज़ें चल रही थी और इन सब चीज़ों के बाद अब यहाँ पर घटनाक्रम होगा कि लेनिन के विचार आगे बढ़ेंगे, कार्ल मार्क्स के विचार का अब यहाँ पर उसको लागू करने का प्रयास किया जाएगा। अब ऐसे समय में, अर्थात अगर हम देखें तो इस समय हम आ चुके हैं लगभग, आप समझ लीजिए यहाँ पर अट्ठारह सौ अंठानवे और 1899 का समय है। इस समय तक आते आते जैसा कि हमने कहा यहाँ पर कृषि आधारित ही समाज है और कृषक के जो वहाँ की बड़ी आबादी है वह कृषक के रूप में है। कुछ आबादी बाद में जब यहाँ पर औद्योगिकरण होता है, अर्थात इससे पहले ही औद्योगिकरण यहाँ पर हो चुका है, तो उसमें मजदूरी कर रहा है, तो वो क्या है, मजदूर है। और सबसे बड़ी आबादी कृषक और मजदूरों के रूप में है। इनके पास संपत्ति और धन नहीं है, इनके पास अकाल और भूखमरी का कोई जो है कि विकल्प नहीं है, इनके पास अच्छे जीवन जीने का या उत्साहपूर्ण जीवन जीने का कोई आधार नहीं है। ऐसे में क्या होता है, जब कार्ल मार्क्स, लेनिन और बाकी जो फ्रांस के विचारक थे, कि यूरोप के अन्य विचारक थे, उनकी विचारधाराओं को यहाँ पर फैलाया जाता है और कहा जाता है कि यह जो राजशाही पद्धति है, ये जो जार का शासन है, ये सभी समस्याओं की जड़ है। अगर हम जार के शासन को समाप्त कर दें, हम खुद अपने ऊपर शासन करें, लोकतांत्रिक विचारों को बढ़ाएं, तो हम क्या कर सकते हैं, इस समाज को बेहतर बना सकते हैं। और इसको बेहतर बनाने का एक दावा किया जाता है आरएसडीपी, अर्थात रशियन सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी। इसका गठन होता है अट्ठारह सौ अंठानवे में, अर्थात जब फ्रांस क्या कर रहा है, कई तरह की चुनौतियों से जूझ रहा है। यहाँ का एक बड़ा वर्ग आंदोलित है, उग्र हो चुका है, अंदर उसके कुछ घर कर रहा है, वो विस्फोट करने वाला है। इसी समय आरएसडीपी अर्थात रशियन सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी का गठन होता है। इसका जो नेतृत्व है वो किया जाता है लेनिन के द्वारा। यह कहता है कि मैं मार्क्स की विचारधारा को लागू करूंगा, मैं सर्वहारा की बात करूंगा, मैं जो है कि सब तक जो है कि संसाधन पहुंचाऊंगा, मैं किसी के पास संपत्ति का केंद्र नहीं होने दूंगा। यह जो समाज है, जो विषमतामूलक समाज है, इसको मैं समतामूलक समाज बनाऊंगा। मैं लोगों का प्रतिनिधित्व स्वीकार करूंगा, लोगों के प्रतिनिधित्व के माध्यम से शासन चलाया जाएगा। जिस तरह से यूरोप के अन्य देशों में शासन चल रहा है, हम उस तरह की शासन पद्धति अपनाएंगे। हम यहाँ पर किसी वर्ग विशेष को स्वीकार नहीं करेंगे। स्वाभाविक है, यह वही बात लेनिन कह रहा है जो वहाँ के लोग सोच रहे हैं। अब इसका क्या होगा, लेनिन को पूरा सपोर्ट मिलेगा। और लेनिन ने क्या किया, मार्क्स की विचारधारा को आधार बनाकर अपनी यह आरएसडीपी पार्टी को आगे बढ़ाया। मजदूरों के अधिकारों की सुरक्षा के नाम पर यह जो बनी पार्टी थी, आरएसडीपी, यह बहुत लंबे समय तक टिक नहीं पाई, क्योंकि जब कोई पार्टी बनती है तो उसमें भी विचारधाराएं अलग-अलग हो जाती हैं। समय आता है 1903 का और आरएसडीपी अर्थात रशियन सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी का क्या हो जाता है, विभाजन हो जाता है। जो विभाजन होता है, यहाँ से आपने एक नाम जरूर सुना होगा, वह होता है बोल्शेविक। तो जो आरएसडीपी थी इसका विभाजन हो जाता है दो पार्ट में, एक भाग कहलाता है बोल्शेविक, दूसरा कहलाता है मेंशेविक। बोल्शेविक का मतलब होता है बहुमत वाली पार्टी, मेजोरिटी वाली पार्टी, ठीक। वहीं मेंशेविक का मतलब होता है माइनॉरिटी वाले। तो आपने रूस की क्रांति को बोल्शेविक क्रांति भी सुना होगा। वह बोल्शेविक शब्द कहाँ से आ रहा है? यहीं से आ रहा है। इसका मतलब है कि बहुमत में कौन है, मेजोरिटी में कौन है, मजदूर है, तो उनका क्या होगा, शासन होगा। यह बात क्या कहता है? यह कहता है कि हम क्या करेंगे, हम मजदूरों का शासन लाएंगे। आगे बढ़ता है। मेंशेविक का कहना था कि क्रांति में, दरअसल ये भी मेंशेविक भी क्या कर रहे हैं, यहाँ पर कार्ल मार्क्स के ही विचारों को आगे बढ़ा रहा है, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस है। मेंशेविक का कहना था कि क्रांति में समाजवादी लक्ष्य, प्रक्रिया और विचारधारा हर स्तर पर होना चाहिए। अर्थात अगर हमें क्रांति लाना है तो क्रांति में सबकी भागीदारी होनी चाहिए। प्रक्रिया भी हमारी क्या करनी चाहिए, ऐसी हो कि जिसमें सभी लोग आगे बढ़ें, ना कि सिर्फ एक वर्ग कोई आगे बढ़े। चाहे वो भले ही मजदूर वर्ग हो, लेकिन किसी एक वर्ग को आगे नहीं बढ़ना चाहिए, सबको लेकर आगे बढ़ना चाहिए। प्रक्रिया ऐसी अपनाई जानी चाहिए जिसमें समाज के सभी वर्गों के लोग शामिल हो जाएं। वहीं जो बोल्शेविक था, जिसका नेतृत्व लेनिन कर रहा था, उसने कहा सत्ता मजदूरों के पास होना चाहिए और अन्य किसी प्रक्रिया की आवश्यकता ही नहीं है। अर्थात अगर म-, सत्ता मजदूर के पास आ गई है तो वह सभी चीज़ों को मैनेज कर लेगा, क्योंकि मजदूर यह जानता है कि दो वक्त की रोटी कैसे मिलती है और वह जिस तरह से वह मजदूरी करके आया, इसी तरह से किसान भी क्या करता है, मजदूर, अ, जो है कि काम करता है और अन्य वर्गों का भी वो ख्याल रखेगा। यहाँ पर एक डिफरेंस क्रिएट हुआ और ये चीज़ें आगे बढ़ती चली गई। इसी बीच में क्या होता है कि जब यह चीज़ें आप देख रहे हैं, अ, अट्ठा उन्नीस सौ तीन की ये चीज़ें चल रही हैं, तो 1903 में सब चीज़ें चल रही हैं, ये सभी लोग अपनी अपनी तरफ से प्रयास कर रहे हैं कि लोग क्या हों, क्रांति के लिए तैयार हों। और ऐसे में ही क्या होता है, 1904 और 5 में कोरिया प्रायद्वीप और मंचूरिया पर नियंत्रण को लेकर तनाव बढ़ जाता है। और इस तनाव में एक तरफ है जापान, दूसरी तरफ है रूस और चीन। यहाँ पर जापान क्या करता है, रूस को बुरी तरह से हरा देता है। अब जब इतना बड़ा देश, अभी तो कुछ नहीं, अभी तो छोटा है, आप उस समय का जो मैंने अभी स्टार्टिंग में मैप देखा है उस समय का मैप देखिए, तो एक विशाल देश क्या हो रहा है, एक छोटे से देश से हार जा रहा है। तो लोगों को पहले से ही यहाँ के आरएसडीपी के जो लोग थे, लेनिन थे और बाकी जो शिक्षित वर्ग था, वो बता रहा था कि हमारा जो राजा है वह बिल्कुल समाप्त हो चुका है, उसका अब दिमाग काम नहीं कर रहा है।
वह निरंकुश है, वह अपने जीवन में डूबा हुआ है, उसको हमसे और आपसे मतलब नहीं है, वो निकम्मा हो चुका है, कुल मिलाकर ये कहना चाहते थे लोग। और क्या हुआ, जब यहाँ पर रूस हारा, ये बात लोगों के अंदर घर कर गई कि हमारा राजा सही नहीं है, इतना बड़ा देश एक छोटे से देश से हार रहा है, इसका मतलब कमियां बहुत ज़्यादा हैं। और उन्होंने कहा कि जब जापान हरा सकता है तो हमें भी क्या करना चाहिए, इस राजा का, राजा को हराना चाहिए। अर्थात हम भी तो क्रांति कर सकते हैं, ये हमारा भी तो देश है, हम भी तो पैसा, हम ही तो पैसा देते हैं, हम ही तो टैक्स देते हैं, हम ही तो मजदूरी करते हैं, हम ही तो क्या करते हैं, उत्पादन करते हैं। यही बात हुई। और इसके कारण क्या हुआ, 1905 में एक छोटी सी क्रांति होती है। छोटी सी क्रांति इस वजह से क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, जार के ऊपर दबाव डाला जाता है, यहाँ के राजा के ऊपर दबाव डाला जाता है और एक छोटी सी क्रांति होती है। मजदूरों ने दरअसल ये छोटी सी जो क्रांति हुई 1905 में, यहाँ इसका नेतृत्व किया मजदूरों ने। यहाँ पर औद्योगिकरण हुए अभी कुछ ही वर्ष हुए थे, लेकिन औद्योगिकरण ने मजदूरों को संगठित किया। मजदूर गांवों से निकलकर आए थे, शहरों में आए तो उनको शिक्षित वर्ग के प्रभाव में आए। जगह जगह जो सभाएं हो रही थी, जुलूस हो रहे थे, उसमें ये शामिल हुए और ये शिक्षित हो रहे थे। तो मजदूरों ने अपनी स्थिति में सुधार के लिए क्या क्या आंदोलन किया, और जब आंदोलन किया तो यहाँ के जार ने क्या किया, यहाँ के जार ने आंदोलन को कुचलने के लिए गोली चलवा दिया। रविवार का दिन था और रविवार के दिन जब ये आंदोलन कर रहे थे, जार ने कहा गोली चला दो। बहुत से मजदूर मारे गए और इसी के कारण इसको बोलते हैं ब्लडी संडे, ब्लडी संडे, ठीक है, ब्लडी संडे, अर्थात हर जगह खून ही खून था। अब इससे क्या हुआ, लोग और उग्र हो गए। उन्होंने कहा कि तुम एक तो पहले ही तुम क्या कर चुके हो, जापान जैसे छोटे से देश से हार चुके हो, तुम्हारी योग्यता कुछ नहीं है और तुम हम पर क्या कर रहे हो, गोली चलवा रहे हो। अब इससे यह जो उग्र विचारधारा थी आगे बढ़ी। इसके बाद पूरे देश में क्या हो गया, विद्रोह प्रारंभ हो गया। जार को अब जब विद्रोह प्रारंभ हो गया तो जार को क्या हुआ, अपनी सत्ता छीन लिए जाने का डर बढ़ने लगा। जार ने यहां पर एक चालाकी की। चालाकी ये की, उसने एक अक्टूबर घोषणा पत्र जारी किया और कहा कि हम ड्यूमा की स्थापना करेंगे, अर्थात यहां पर एक संसद बनाएंगे, इसमें उच्च वर्ग के लोग होंगे और इसके सदस्य ही क्या करेंगे, कैबिनेट और पीएम के तौर पर शासन करेंगे और राजा के नेतृत्व में शासन किया जाएगा। लोगों को लगा कि ठीक है, लग रहा है जैसे यूके में एक राजशाही पद्धति है उसी तरह का कुछ होगा। तो यहां पर ड्यूमा बन गया और ड्यूमा जब बन गया तो इसमें कैबिनेट और पीएम जैसे पद बनाए गए। यहां पर सब चीजें बदलनी थी लेकिन बदला नहीं।
ड्यूमा पर नियंत्रण जार का ही था और वह इसे इच्छा अनुसार भंग कर देता था, जिससे वास्तविक लोकतंत्र स्थापित नहीं हो पाए थे। लेकिन इसी में, इसी डूमा से एक व्यक्ति बहुत प्रसिद्ध हुआ जिसने 1906 से लेकर 1911 तक पीएम के पद पर अर्थात प्रधानमंत्री के पद पर काम किया, पीटर, पीटर स्टोलिपिन। पीटर स्टोलिपिन ने क्या किया, किसानों के लिए, मजदूरों के लिए अच्छा काम किया और इसके कारण जार को यह डर लगने लगा कि हो सकता है हमको सत्ता से हटा दिया जाए और सत्ता से हटाकर पीटर स्टोलिपिन को ही क्या किया जाए, पूरी तरह से सत्ता दे दिया जाए। इसको यह डर लगने लगा। इसने क्या किया, इसकी हत्या करवा दिया, पीटर स्टोलिपिन की हत्या कर दी गई। और पीटर स्टोलिपिन की हत्या कब की जा रही है, 1911 में। फिर से क्या हुआ, ड्यूमा को जार अपनी तरह से हैंडल कर रहा था, अर्थात फिर से उसने क्या किया, ड्यूमा से शक्तियों को अपने पास केंद्रित कर लिया, क्योंकि पीटर स्टोलिपिन अब नहीं। अब ऐसे में ही क्या होता है, इसी दौरान प्रथम विश्व युद्ध छिड़ जाता है। प्रथम विश्व युद्ध में रूस की भूमिका पर हम कभी अलग बात कर लेंगे, ठीक है। तो प्रथम विश्व युद्ध प्रारंभ हो जाता है, आपको पता है 1914। तो अत्यधिक संख्या में यहाँ पर क्या हुआ, सैनिकों को भर्ती किया गया, लेकिन उनकी सुविधाओं का ध्यान बिल्कुल भी नहीं रखा गया। अर्थात रूस ने अपने आप को प्रथम विश्व युद्ध में शामिल कर लिया। अपने यहाँ के सैनिकों को कहा युद्ध में कूद, युद्ध में कूद जाओ। सैनिकों ने कहा कि हमारे पास तो कुछ है ही नहीं लड़ने वड़ने के लिए, तैयारी तो है ही नहीं। उन्होंने कहा कोई बात नहीं, हमारा आदेश ही क्या है, वह ईश्वरीय आदेश से आगे बढ़ो, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हुआ, ना तो इनको वेतन समय से मिल रहा था, ना इनके पास पोशाक था, ना हथियार थे, जिससे इनके बीच में भी क्या हुआ, असंतोष बढ़ने लगा। अर्थात जिन सैनिकों के आधार पर जार शासन कर रहा था, अब वो भी क्या होने लगे, इससे नाराज होने लगे, इससे दुखी होने लगे। सेना में ज्यादातर किसानों और मजदूरों के लोग, जो परिवारों से ही लोग आए थे, और इनके अंदर घोर रोष उत्पन्न होने लगा, आक्रोश बढ़ने लगा। युद्ध सामग्री का निर्माण और आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए अन्य उद्योगों को बंद कर दिया गया। अर्थात जो आवश्यक घरेलू आवश्यक चीजें थीं उनका उत्पादन बंद हो गया, जिसके वजह से जो अन्य उद्योगों में लगे हुए लोग थे वो तो क्या हो गए, जो है कि बेरोजगार हो गए, उनके उद्योग को बंद कर दिया गया। इसके कारण जो यहाँ पर आर्थिक संकट था वह भूखमरी में तब्दील हो गया। ब्रेड के लिए यहाँ पर लाइन लगने लगे और ब्रेड की कीमत आसमान छूने लगी। इसी दौरान यहाँ पर क्या हुआ, भीषण अकाल भी पड़ गया। तो मजदूरों की क्या हो चुकी है, रोजगार जा चुका है, अकाल पड़ चुका है। और अकाल ने क्या किया, यहाँ पर लोगों को, किसानों और मजदूरों को एक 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 जो है कि दाने के लिए तरसा दिया। लोग भूखमरी से गुजरने लगे। इस युद्ध के दौरान अर्थात प्रथम विश्व युद्ध के दौरान क्या हुआ, यहाँ पर 20 लाख सैनिक और लगभग 80 लाख सिविलियन मारे गए, नागरिकों की मृत्यु हुई। आप ये आज की बात नहीं हो रही, उस समय की हो रही है। लगभग एक करोड़ की जनसंख्या समाप्त हो गई, बाकी यहाँ पर भूखमरी चली रही है। सब चीजें क्या हो चुकी है, एकदम वर्ष हो चुकी हैं। तो फिर से वही विचार कि आखिर ये जार जो है कि सुधरने वाला नहीं है, ये जो कुछ हो रहा है जार की वजह से हो रहा है, क्योंकि लोग बिल्कुल तैयार नहीं थे प्रथम विश्व युद्ध के लिए। उनका यह मानना था कि नहीं, हम प्रथम विश्व युद्ध में ना कूदें, हमारी स्थिति क्या है, काफी खराब है। जार ने युद्ध में उनको ढकेल तो दिया है, लेकिन वह निकालने का प्रयास नहीं कर रहा और ना ही अपने देश की स्थिति को वह बदलने का प्रयास कर रहा। ऐसे में क्या होता है, 8 मार्च 1917 आधुनिक कैलेंडर के अनुसार यहाँ पर पहली क्रांति होती है। पचास हजार मजदूरों ने सेंट पीटर्सबर्ग में अपनी दयनीय स्थिति के खिलाफ क्या किया, हड़ताल कर दिया। और यहाँ पर उन्होंने कहा कि अब हम इस तरह के शासन को नहीं झेलेंगे। क्योंकि यहाँ पर मैंने आपको कहा आरएसडीपी पहले से काम कर रही थी, यहाँ पर शैक्षिक वर्ग काम कर ही रहा था, यहाँ पर मार्क्स के विचार, लेनिन के विचार पहुंच ही रहे थे। अब ऐसे में क्या हुआ, मजदूरों का संगठन तेजी से आगे बढ़ने लगा। मजदूरों ने कहा कि तुमने हमको काम से छोड़ा दिया, हम क्या करें, हड़ताल ही कर सकते हैं। ऐसे में जार को अपनी सत्ता छोड़नी पड़ी और जार के शासन का यहाँ पर क्या हो गया, समाप्त हो गया। कब हो रहा है, 1917 में। ठीक है, जार के हटने के बाद सत्ता अब क्या हो गई, ड्यूमा के पास आई। अभी भी चीजें बहुत बदली नहीं है। सत्ता किसके पास आ गई, ड्यूमा, जिसका गठन जार ने किया था। अब ड्यूमा के पास जब सत्ता आई तो इस सत्ता पर काबिज हुए मेंशेविक। मेंशेविक जो मैंने आपको बताया था, आरएसडीपी जब टूटी तो दो भागों में बटी थी, बोल्शेविक और मेंशेविक। और इसके जो पीएम बने वह थे अलेक्जेंडर केरेंस्की। अलेक्जेंडर केरेंस्की। ये जो मेंशेविक थे ये बोल्शेविक को सही नहीं मानते थे। आरएसडीपी से बोल्शेविक और मेंशेविक दोनों निकले थे, लेकिन ठीक नहीं मानते थे उनको। ठीक है, तो इन्होंने क्या किया, ये जो मेंशेविक थे इन्होंने ड्यूमा पर इनको सत्ता तो मिल गई, लेकिन इन्होंने जो चुनाव की प्रक्रिया थी उसको संपन्न नहीं करवाया। इनसे ये उम्मीद की जा रही थी कि ये प्रथम विश्व युद्ध से रूस को बिल्कुल तुरंत अलग कर लें, क्योंकि रूस की स्थिति बहुत खराब हो चुकी है। मेंशेविक ने भी प्रथम विश्व युद्ध से अपने रूस को अलग नहीं किया और ना ही इन्होंने चुनाव करवाया। जनता को लगा या फिर जो लेनिन के दल वाले थे, बोल्शेविक ने यह प्रचार करना शुरू कर दिया कि यह जो दल या यह जो लोग हैं ये जार के ही लोग हैं और यह आपके विचारों के लिए, आपके लिए काम नहीं कर रहे हैं। खैर, बोल्शेविक दल के नेता लियोन ट्रॉट्स्की से यहाँ पर लियोन ट्रॉट्स्की ने यहाँ पर डिमांड की, ये देखिए, जैसे यहाँ पर जो डूमा के पास सत्ता आई वो किस, उसके प्रधानमंत्री कौन बने, मेंशेविक दल के अलेक्जेंडर केरेन्स्की और लियोन ट्रॉट्स्की। इन्होंने कहा मेंशेविक दल से कि भैया तुरंत आप क्या करो, यहाँ पर सुधार करो, स्थितियां काफ़ी बुरी हो चुकी हैं, अर्थात यहाँ पर खाने पीने की चीज़ों का उत्पादन को बढ़ाने का प्रयास करो और साथ ही साथ विश्व युद्ध से आप बाहर आने की घोषणा तुरंत कर दो। लेकिन जो मेंशेविक था उसने इस चीज़ को नहीं माना। उसने क्या किया, बोल्शेविक दल के नेताओं को ही क्या कर लिया, गिरफ्तार कर लिया। और जब गिरफ्तार कर लिया तो यहाँ पर लोगों को लगा ये क्या हुआ, हम ही लोग थे, सब लोग समाजवाद की बात करते थे, एक दल के लोगों को क्या किया गया, दूसरे दल के द्वारा गिरफ्तार करवा दिया गया। अब यहाँ पर जो आर्मी थी, रूस की आर्मी थी, उसको भी कुछ समझ में नहीं आ रहा था। पहले जार, फिर जो है कि यहाँ पर मेंशेविक, आर्मी भी नाराज हो रही थी। क्यों? क्योंकि प्रथम विश्व युद्ध में उसके हितों का ख्याल नहीं रखा जा रहा था, उसके पास पर्याप्त साधन नहीं थे, उसको जो सुविधाएं मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिल पा रहे थे। आर्मी ने सोचा ऐसा करते हैं, हम सत्ता खुद ले लेते हैं और मेंशेविक सरकार का हम क्या कर देते हैं, तख्ता पलट कर देते हैं। तो अगस्त में रूसी आर्मी ने क्या किया, रूस की इस अस्थायी सरकार अर्थात डूमा की जो सरकार मेंशेविक दल के नेतृत्व में बनी थी, इसको, इसका तख्ता पलट करने का प्रयास किया। अब मेंशेविक को लगा अरे ये क्या हो गया, ये तो सब कुछ गड़बड़ हो गया। मेंशेविक ने तुरंत क्या किया, यहाँ पर मेंशेविक दल के पीएम ने बोल्शेविक दल के रेड गार्ड की मदद मांगी, अर्थात जो बोल्शेविक दल के नेता थे उनको आज़ाद रिहा किया गया और कहा गया कि आपका जो रेड गार्ड है, रेड गार्ड का मतलब यह एक संगठन था जिसमें बहुत हजारों क्या है लड़ाके थे, जिसे बोलते हैं मिलिशिया, जिनको आप काम दे दो लड़ाई का, वो जाकर लड़कर चले आए। तो इनके पास एक संगठन था रेड गार्ड का, बोल्शेविक के पास। तो मेंशेविक ने कहा कि हम आपके सभी नेताओं को छुड़वा रहे हैं, आप हमें क्या करो, रेड गार्ड का सपोर्ट दो, आर्मी सत्ता ना लेने पाए। ऐसा ही हुआ, रेड गार्ड ने आर्मी के तख्ता पलट को क्या कर दिया, नाकाम कर दिया। और यह चूंकि ये रेड गार्ड किससे जुड़ा हुआ था, बोल्शेविक दल, और बोल्शेविक दल को विचारधारा किससे निकल रही थी, लेनिन से। तो सबसे बड़ा जो नेता था वह था लेनिन। ये कभी रूस में रहता, कभी बाहर चला जाता, लेकिन विचारों को पहुंचाते रहे। और ऐसे में अब लेनिन फिर से रूस में आता है और वह लंबे लंबे भाषण देगा, हजारों की संख्या में लोग जुड़ेंगे और इसकी वजह से लेनिन की जो पूरा समर्थन मिलने लगा।
यहाँ पर जो वर्कर काउंसिल, मजदूरों की यूनियन बने, उनको बोला जाता है सोवियत, उनको बोला जाता है सोवियत। अब ये जो सोवियत थे अर्थात वर्कर काउंसिल थे, इनका पूरा सपोर्ट लेनिन को मिलने लगा। और लेनिन क्या कहता था, स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया, कहता था कि मजदूर वर्ग क्या हो सकता है, ताना भी हो, तानाशाह भी हो सकता है। अर्थात ये कहते थे कि मैं हाँ तानाशाह होऊंगा, लेकिन मजदूरों के हितों के लिए। और यहाँ पर अधिकांश लोग क्या थे, जो किसान थे वो भी मजदूर थे, और जो उद्योगों में काम करने वाले थे वो भी मजदूर थे। उन्होंने कहा कि ठीक है, 90% जनसंख्या के आधार पर अगर निरंकुश शासन करके और सब तक जो है कि खुशहाली लाई जा सकती तो ठीक है। जनता ने क्या किया, यहाँ पर बोल्शेविक समूह अर्थात लेनिन को पूरा सपोर्ट दे दिया। और बोल्शेविक समूह ने क्या किया, सरकार को बदल दिया, मेंशेविक से सत्ता क्या कर ली, अपने पास में ले लिया। यह घटनाक्रम होता है 24 अक्टूबर को। 24 अक्टूबर को लेनिन ने सेंट पीटर्सबर्ग यह कहा, रेड गार्ड को यह कहा कि देखो अभी तुमने क्या किया था, मेंशेविक की जो मेंशेविक की सरकार का तख्ता पलट हो रहा था, तुमने उसको रोकने में काम किया था। अब क्या करो, सर, सरकारी कार्यालयों पर कब्जा कर लो। अब यहां पर क्या होगी, बोल्शेविक सरकार होगी। इसी को बोलते हैं बोल्शेविक क्रांति। तो इन्होंने कहा 24 अक्टूबर जो है 1917 की बात है, इन्होंने कहा सेंट पीटर्सबर्ग के सरकारी ऑफिस पर कब्जा कर लो। और रेड गार्ड ने ऐसा ही किया, धीरे धीरे कब्जा बढ़ता चला गया। और इसके बाद जो है कि क्या हुआ, यहाँ पर गृह युद्ध प्रारंभ हो गया। रूस में अब क्या हो चुका, गृह युद्ध प्रारंभ हो गया। एक तरफ लेनिन है जो अपने आप को मजदूरों का, सर्वहारा का डिक्टेटर बता रहा है। वो कह रहा है चाहे कृषक मजदूर हो या फिर जो औद्योगिक क्षेत्र में काम करने वाला मजदूर हो, मैं उनकी तरफ से क्या करूंगा, शासन करूंगा। दूसरी तरफ, और इसको लेनिन को सपोर्ट किसका मिल रहा था, रेड गार्ड का। वहीं यहां पर जो मेंशेविक थे, जिनसे सत्ता छीन ली गई थी, वो अभी चुप नहीं बैठे। उन्होंने क्या किया, हिंसक प्रतिरोध चालू कर दिया और इसके वजह से गृह युद्ध प्रारंभ हो गया। और इस गृह युद्ध की वजह से भी 20 से लेकर 30 लाख लोगों की मृत्यु हो गई। ये जो मेंशेविक थे, इन्होंने जो संगठन बनाए या जो सपो, इनके सपोर्ट में आने वाले लोग थे, उनको बोलते हैं वाइट। वाइट में उच्च वर्ग भी था, कुलीन वर्ग भी था, सामंत भी था और जार के समर्थक भी थे, और बाकी तो मेंशेविक के लोग थे ही थे। तो एक तरफ पूरा बोल्शेविक समूह रेड गार्ड के साथ आगे बढ़ रहा है, दूसरी तरफ मेंशेविक जो है कि वो उसने क्या किया, जिनसे जिनसे सत्ता छीनी गई थी या छीनी जा सकती थी, क्योंकि यहां पर जमीन का क्या होना था, अब यह कहा गया कि जमीन किसी के पास ज्यादा नहीं रही, जितनी आवश्यकता होगी उतनी जमीन रहेगी। एक संघर्ष हुआ, क्योंकि यहां पर साम्यवाद और समाजवाद की आइडियोलॉजी आगे बढ़ाई जा रही थी। ये बात यूके और जो है कि यूएसए को बिल्कुल पसंद नहीं थी। उन्होंने व्हाइट को सपोर्ट, सपोर्ट करना प्रारंभ किया।
लेकिन बहुत कुछ हो नहीं पाया। बोल्शेविक दल से संबंधित रेड गार्ड को अब क्या किया गया, यहाँ पर और अधिकार दे दिया गया और यह बन गई रेड आर्मी। रेड आर्मी मतलब रूस की रेड आर्मी, आर्मी पहले से थी और ये रेड गार्ड को भी आर्मी में कन्वर्ट कर दिया गया। बोल्शेविक के, बोल्शेविक के पास क्या हुआ, अब पावर काफी ज्यादा आ चुका था और इसके वजह से अब बोल्शेविक शासन यहाँ पर स्थापित हुआ। जार और उसके परिवार की क्या कर दी गई, हत्या कर दी गई और बोल्शेविकों ने कहा कि हम एक कम्युनिस्ट सरकार की स्थापना कर रहे हैं, हम कार्ल मार्क्स के विचारों के आधार पर शासन को चलाने वाले देश का निर्माण कर रहे हैं। अभी तक यहाँ पर जारशाही थी वह समाप्त हो गई, इन्होंने ही कहा। लेनिन ने स्वयं को मजदूरों के हित के लिए लड़ने वाला अपने आप को तानाशाह घोषित किया और खुद को कहा कि अब हम क्या करेंगे, चीजों को आगे बढ़ाएं। तो ये थी आपकी बोल्शेविक क्रांति, जहां पर बोल्शेविक क्या कर रहे हैं, जो है कि अपने, अपने सत्ता को अपने पास ले रहे हैं। रूस की क्रांति जैसा कि हमने देखा कई चरणों में हुई। 1905 में एक छोटी सी क्रांति, फिर प्रथम विश्व युद्ध के बाद 1917 में दूसरी क्रांति, और इस तरह से चीजें एक कंप्लीट। अब ये जो रूस की क्रांति हुई, इस क्रांति से क्या हुआ, राजशाही का अंत हो गया। पूरे विश्व को यह मैसेज गया कि क्रांति के माध्यम से राजशाही को हम समाप्त कर सकते हैं, सर्वहारा वर्ग का हम शासन ला सकते हैं। क्योंकि इस समय अगर विश्व के अन्य देशों में देखेंगे तो कई तानाशाह थे अभी भी, और ये तानाशाह क्या कर रहे थे, शासन कर रहे थे। तो सभी जगहों पर ये लहर दौड़ गई और इसका परिणाम यह हुआ कि समाजवाद का प्रसार तेजी से हुआ। अभी तक समाजवाद को सिर्फ एक विचारधारा के तौर पर देखा जा रहा था, लेकिन अब क्या हुआ, अब पता चला कि नहीं, सिर्फ ये विचारधारा नहीं है, यह क्या करती है, एग्जैक्ट जो है कि यह एग्जिस्ट करती है। इस विचारधारा के आधार पर शासन चलाया जा सकता है और धीरे-धीरे इस विचारधारा से जुड़े हुए देशों का समूह बढ़ता चला गया। तो रूस में उसके समीपवर्ती जो देश थे वह क्या हो गए, जुड़ते चले गए और 1922 में यहाँ पर गठन होता है बोल्शेविक दल के नेतृत्व में यूएसएसआर, सोवियत संघ का। और यही यूएसएसआर फिर क्या होगा, समय के साथ कमजोर होगा और 1990 में इसका क्या हो जाता है, इसका विघटन हो जाता है। खैर, इस क्रांति ने क्या किया, राजशाही का अंत कर दिया और राजशाही का अंत करके सर्वहारा के शासन को स्थापित किया। यहीं से आप देखेंगे तो पंचवर्षीय जो सात पंचवर्षीय योजना का कॉन्सेप्ट निकला। यहीं से ये कहा गया कि समाजवाद ही सबसे बेहतर आइडियोलॉजी। और यही जो समाजवाद है इसने क्या किया, आपने देखा होगा द्वितीय विश्व युद्ध के बाद एक शीत युद्ध प्रारंभ होता है और शीत युद्ध में एक तरफ क्या है, रूस है जो समाजवाद और साम्यवाद की आइडियोलॉजी का प्रसार कर रहा है, दूसरी तरफ पूंजीवाद है। तो यहीं से क्या होता है, हमारा जो शीत युद्ध का एक दौर है वो भी प्रारंभ होगा, उसकी जड़ें भी विकसित हो जाएंगी। यहाँ की क्रांति का प्रभाव यहाँ रूस के साथ साथ विश्व के अनेक देशों में देखने को मिलेगा। संस्थाओं को अधिक समाजवादी बनाने का प्रयास किया जाएगा। हमने अपने देश के इतिहास को पढ़ते समय भी इस चीज को देखा है। जर्मनी के साथ इसने संधि करके ये खुद से क्या किया, अलग कर लिया और पूंजीवाद का विरोध का अग्रदूत बना। ठीक है, यहाँ पर नई आर्थिक नीति लागू की गई और नई आर्थिक नीति की वजह से इसने क्या किया, आर्थिक महामंदी जो उन्नीस सौ उनतीस की विश्व की सबसे बड़ी महामंदी के रूप में जिसको जाना जाता है, जिसको ग्रेट डिप्रेशन के नाम से जाना जाता है, उससे रूस ने अपने आप को बचाया। तो जब उन्नीस सौ उनतीस में जो पूंजीवादी देश थे वह अपने यहाँ पर कई तरह की आर्थिक चुनौतियों का सामना कर रहे थे, करोड़ों लोग भुखमरी की कंडीशन में आ गए थे। ऐसे में इस नई आर्थिक रणनीति के तहत रूस अपने बच, अपने आप को बचाने में सफल रहा। यहाँ से क्या हुआ, ये पता चला कि नहीं, ये जो पूंजीवाद से बेहतर भी आर्थिक मॉडल हो सकता है। चर्च का जो एकाधिकार था, विशेषाधिकार था, इसको यहाँ पर भी समाप्त किया गया। और जैसा कि हमने बताया, फ्रांस और अमेरिका में तो पहले ही किया जा चुका था। अर्थात इस क्रांति ने भी धर्म के आधार पर सत्ता पर काबज, कब्जा करने की जो पद्धति है उस पर प्रहार किया। यहाँ पर शिक्षा का प्रसार किया गया, शिक्षा का रोल समझा गया, शिक्षा के प्रसार को बढ़ाया गया और अधिकांश बच्चों को निःशुल्क शिक्षा देने की बात की गई। और ये चीज़ें क्या हुई, आगे बढ़ी। और इसमें एक प्रमुख नाम किसका है, व्लादिमीर लेनिन का। और व्लादिमीर लेनिन जो कि बोल्शेविक दल का एक प्रमुख व्यक्ति है, प्रमुख नेता है, उसने क्या किया, इस रूस की क्रांति में, बोल्शेविक क्रांति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो ये थी रूस की क्रांति। आई होप आप समझ पाए होंगे कि किस तरह कुछ सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक कारणों ने इस क्रांति का आधार तैयार किया। जापान से हार की विफलता, प्रथम विश्व युद्ध में शामिल होने के वजह से रूस में उत्पन्न हुई आर्थिक विषमता और दयनीय स्थिति ने वहां के लोगों को किस तरह क्रांति करने के लिए मजबूर किया।
ठीक इसी तरह से शिक्षित वर्ग ने यहाँ के बड़े समाज को कैसे कुछ विचारों से परिचित करवाया, जैसे समाजवाद, साम्यवाद के विचारों से, क्रांति के विचारों से कैसे परि-, परिचित करवाया और कैसे वैश्विक दुनिया में जो कुछ घटित हो रहा था उससे यहाँ के लोगों को अवेयर करवा के उनके अंदर एक क्रांति की चिंगारी पैदा की। और क्रांति की इस चिंगारी ने क्या किया, तब उग्र रूप ले लिया जब यहाँ पर प्रथम विश्व युद्ध के कुछ समय बाद यहाँ पर भुखमरी और जो है कि असमानता एकदम चरम पर पहुँच गई थी। इसका मतलब है कि क्रांति का होने के लिए कोई एक घटना कितना विशाल रूप ले लेगी पता नहीं है, लेकिन क्रांति होने के लिए जरूरी है उससे पहले कि बहुत सी चीज़ों का होना, जो कि रूस में भी हो रहा था। I hope आप इसको समझ पाए होंगे। तो इसी तरह से हम लोग क्या करेंगे, कल बात करेंगे अमेरिका की क्रांति पर। फ्रांस की क्रांति पर मैं बात कर चुका हूं, जिन लोगों ने अभी तक वीडियो नहीं देखा है देख लीजिएगा। और इसके बाद हम लोग मिलेंगे 3:30 पर। 3:30 पर करंट अफेयर्स की हमारी क्लास है, उसमें मिलेंगे। अगर आप unacademy का सब्सक्रिप्शन और कोर्स लेना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो मेरा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, उसको ज्वाइन कर लीजिए। मैं उसका एडमिन हूँ, मेरा फोटो लगा हुआ प्रोफाइल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके मुझे पर्सनल मैसेज भेज सकते हैं या टेलीग्राम ज्वाइन करके आप फ़ोन के माध्यम से भी कोर्स की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो हमारी टीम आपको कोर्स की जानकारी दे देगी। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, thank you so much. अगर सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, जिससे निःशुल्क शिक्षा का ये जो अभियान है अधिक से अधिक लोगों तक पहुंच सके। Thank you so much, thank you so much.